नमस्कार, capital TV Uttar Pradesh देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। Uttar Pradesh में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर BJP काफी एक्शन में है, तो उधर यूपी विधानसभा चुनाव को लेकर सपा अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने कमर कस ली है। आज से तीन दिन के Bundelkhand दौरे पर रहेंगे Akhilesh Yadav. चुनाव आते ही Akhilesh को आखिर क्यों याद आया है Bundelkhand, जिसको लेकर BJP ने सवाल खड़े कर दिए हैं। देखिए इस रिपोर्ट में। Uttar Pradesh में चुनाव नजदीक है, ऐसे में हर पार्टी काफी एक्शन में है। चुनाव की तैयारियों को लेकर BJP हमेशा से आगे रहती है। BJP के हर नेता, कार्यकर्ता, प्रवक्ता जमीनी स्तर पर काम कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ सपा भी पूरे दमखम के साथ चुनावी मैदान में उतर चुकी है। Samajwadi Party के मुखिया Akhilesh Yadav अपने तीन दिवसीय दौरे के तहत Bundelkhand में हुंकार भरते नजर आए। पर अचानक Akhilesh Yadav को Bundelkhand की याद क्यों आ गई, जिसको लेकर BJP प्रदेश प्रवक्ता Rakesh Tripathi ने सवाल खड़े किए हैं। क्या कहा है Rakesh Tripathi ने, सुनिए।
Uttar Pradesh का Bundelkhand हो या Uttar Pradesh का पूर्वांचल, लंबे समय तक बेरोजगारी का दंश झेलता रहा, अपराध से ग्रसित रहा, पानी के लिए बेहाल रहा, सड़कों की बदहाली रही। सपा या बसपा की सरकारों ने कभी भी Bundelkhand और पूर्वांचल की सुध लेने का काम नहीं किया। लेकिन आज जब Uttar Pradesh में योगी आदित्यनाथ जी की सरकार बनी है, तब से पूर्वांचल भी चमक रहा है और Bundelkhand के भाग्य भी आज बदले हैं। Akhilesh Yadav जी जब Bundelkhand जाएंगे तो Bundelkhand के युवा उनसे पूछेंगे कि ये डिफेंस कॉरिडोर पहले Bundelkhand में क्यों नहीं आ पाया, ये Bundelkhand में एक्सप्रेसवे पहले क्यों नहीं बना, ये क्यों नहीं Bundelkhand में जो पानी के लिए लोग तरसते थे, ये पानी हर घर नल क्यों नहीं Bundelkhand में पहले पहुंचा, पहले क्यों नहीं उज्ज्वला गैस के कनेक्शन पहुंचे। Bundelkhand में फिर कमल खिलेगा। शत प्रतिशत Bundelkhand में जिस प्रकार भारतीय जनता पार्टी को सफलता मिली थी, इस बार दो हज़ार बाईस में फिर भारतीय जनता पार्टी का कमल का फूल ही खिलेगा।
तो Akhilesh Yadav पर Rakesh Tripathi जमकर बरसे। साथ ही Rakesh Tripathi ने मीडिया से बातचीत में कई बड़ी-बड़ी बातें कही। बताया कि BJP की सरकार ने कैसे Bundelkhand की किस्मत बदल दी। साथ ही पूर्वांचल में भी विकास हो रहा, जिसको लेकर कभी Akhilesh Yadav ने सूद नहीं ली। साथ ही मायावती को लेकर क्या कहा, जरा सुनिए।
मायावती जी अपनी पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में लगातार जातीय समीकरणों को फिर साधने का प्रयास करती हुई दिखाई पड़ रही हैं। मायावती जी को समझ लेना चाहिए कि Uttar Pradesh में दो हज़ार चौदह के बाद एक बड़ा बदलाव आया है। अब Uttar Pradesh की जनता जातीय समीकरणों के आधार पर या मजहबी गोलबंदी के आधार पर वोट करने वाली नहीं है। मायावती जी इस सच को जितनी जल्दी समझ जाएंगी उतना बेहतर होगा। और सहारनपुर में जिस तरह मायावती जी ने मुसलमानों को भड़काने का, एकजुट करने का प्रयास किया था, जिसके बाद निर्वाचन आयोग ने उन पर प्रतिबंध लगाया था, वैसा ही प्रयास वो फिर कर रही हैं। निर्वाचन आयोग को इस पर संज्ञान लेना चाहिए।
आगे Rakesh Tripathi ने साफ कहा कि BJP किस तरह से जनता के हित में कार्य कर रही है। बीजेपी में किसी की ज्वाइनिंग होती है तो पार्टी बहुत सोच समझकर विचार करती है। क्या कहा वो भी आपको सुनाते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और Uttar Pradesh में योगी आदित्यनाथ जी की सरकार की उपलब्धियों को देख करके आज अलग-अलग प्रकार के सामाजिक संगठनों में काम करने वाले या विभिन्न राजनीतिक दलों में काम करने वाले, जिनका भी जनता के बीच में आधार है, आज वो जनता की नब्ज को समझने का काम कर रहे हैं कि जनता भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़ी है। ऐसे में अपना दल छोड़ करके बड़ी संख्या में भारतीय जनता पार्टी के सदस्यता के लिए लगातार आवेदन आ रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी साफ सुथरी छवि के लोगों को, जिनका जनता के बीच में आधार है, उनको भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कराने का काम कर रही है। आने वाले दिनों में और भी बड़ी संख्या में राजनीतिक दलों को छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी लोग ज्वाइन करेंगे।
अखिलेश मायावती के साथ साथ Rakesh Tripathi ने प्रियंका गांधी को भी जमकर घेरा। यूपी में अपराध को लेकर सवाल खड़े करने वाली प्रियंका पर Rakesh Tripathi ने क्या वार किया, सुनाते हैं आपको।
देखिए, प्रियंका वाड्रा जी कौन सा चश्मा लगाती हैं जिस चश्मे से उनको Uttar Pradesh के अपराध तो दिखाई पड़ते हैं, लेकिन राजस्थान के अपराध उनके चश्मों से धूमिल हो जाते हैं। प्रियंका वाड्रा जी को अपना चश्मा बदलना चाहिए, ऐसा चश्मा लगावें जिससे Uttar Pradesh के लोगों की पीड़ा और राजस्थान के लोगों की पीड़ा में कोई अंतर ना दिखाई दे।
साथ ही कोरोना पर पूछे सवाल में कहा कि Uttar Pradesh में कोरोना पर वार किया गया। योगी आदित्यनाथ की सरकार ने कोरोना की रोकथाम को लेकर जबरदस्त प्रयास किए, जिसकी तारीफ चारों तरफ हो रही है।
देखिए, Uttar Pradesh में कोविड के मैनेजमेंट को लेकर के योगी आदित्यनाथ जी की सरकार के जिस तरह के प्रयास रहे हैं, उसकी चारों तरफ आज सराहना हुई है। नीति आयोग हो, चाहे बॉम्बे हाईकोर्ट हो या ऑस्ट्रेलिया के सांसद हो, सबने योगी आदित्यनाथ जी के इस मॉडल की प्रशंसा करने का काम किया है। सरकारी महकमे को जिस तरह से उन्होंने युद्ध स्तर पर लगाया है और आज पांच करोड़ से ज्यादा डबल डोज टीके लेने वाले Uttar Pradesh में संख्या हुई है। Uttar Pradesh जितनी बड़ी आबादी का राज्य है, जितनी डाइवर्सिटी का राज्य है, उसमें इतनी, इतनी बड़ी सफलता सबके लिए अनुकरणीय है। आज भारत के अलग-अलग राज्य Uttar Pradesh के मॉडल से सीख रहे हैं।
तो बीजेपी प्रदेश प्रवक्ता Rakesh Tripathi ने विपक्षियों पर जमकर हमला बोला। मायावती, अखिलेश और प्रियंका के कामों पर सवाल भी किया और बताया कि बीजेपी की सरकार में काम में फर्क क्या है और किस तरह से बीजेपी की सरकार यूपी में विकास के लिए दिन रात मेहनत कर रही है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। Uttar Pradesh से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।